हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया। आज हम केमिस्ट्री का बायोमोलिक्यूल जो चैप्टर है उसका सेकंड पार्ट डिस्कस करेंगे। उसके कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव रह गए थे तो हम डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं। क्या है पहला क्वेश्चन? पहला क्वेश्चन है, आधुनिक विज्ञान के अनुसार कार्बोहाइड्रेट क्या है? According to modern science carbohydrate is what? तो carbohydrate is a polyhydroxy aldehyde और polyhydroxy ketone. Polyhydroxy aldehyde और polyhydroxy ketone is called carbohydrate. तो डी आंसर जो होगा हमारा वो राइट होगा, A and B both. Next question है, पौधे की कोशिकाओं का महत्वपूर्ण कार्बोहाइड्रेट क्या है? पौधे की कोशिकाओं का महत्वपूर्ण कार्बोहाइड्रेट, तो जो important carbohydrate of plant cell is, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सेलुलोस, क्योंकि सेल वॉल जो है वो सेलुलोस से बनी होती है और प्लांट सेल के लिए इंपॉर्टेंट जो एक रोल प्ले करता है वो कार्बोहाइड्रेट कौन सा होता है, वो कार्बोहाइड्रेट होता है हमारा सेलुलोस। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, दूध में उपस्थित शर्करा, डाइसेकेराइड प्रेजेंट इन मिल्क। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है ये आपको एग्जाम में मिलेगा, याद रखेंगे 23 में। क्वेश्चन क्या है आपको? क्वेश्चन है मिल्क जो है उसमें कौन सा डाइसेकेराइड होता है, शुगर कौन सी होती है? तो आपको पता होना चाहिए लैक्टोज इसका सही आंसर है। लैक्टोज जो होता है वो मिल्क में प्रेजेंट डाइसेकेराइड होता है। थोड़ा सा कलर की प्रॉब्लम आ रही है, हम कलर ब्लैक ले लेते हैं फिर से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा ग्लिसराइड नहीं है? Which is not glyceride? Fat एक ग्लिसराइड है, ऑयल ग्लिसराइड है, फास्फोलिपिड आल्सो ग्लिसराइड, लेकिन हम हिंदी में बोले तेल, वसा, फास्फोलिपिड तीनों जो है वो ग्लिसराइड है। लेकिन साबुन जो होता है, ये सोप जो होता है बेटा, सोडियम पोटेशियम सॉल्ट होता है, तो साबुन is a salt, so it is not a glyceride. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ये सॉल्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, एंजाइम क्या होते हैं? अगर एंजाइम की बात करें तो व्हाट इज एंजाइम? तो एंजाइम इज अ नाइट्रोजन युक्त जटिल यौगिक है, कार्बोहाइड्रेट है, उपसहसंयोजी यौगिक है, धात्विक यौगिक है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हैविंग नाइट्रोजन। तो इसका सही आंसर होगा कि ये नाइट्रोजन युक्त जटिल यौगिक है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हैविंग नाइट्रोजन, इनमें नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है और कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, इनका मॉलिक्यूलर वेट भी बहुत हाई होता है। कौन सा अम्ल एक विटामिन है? विटामिन सी जो है वो आपसे पूछा है कि which is which of the following acid is a vitamin, तो कौन सा एसिड विटामिन है? तो आपको पता है विटामिन सी है, उस सी का जो नाम है एस्कॉर्बिक एसिड होता है, और ये एस्कॉर्बिक एसिड जो है वो एक विटामिन होता है। कौन सा विटामिन होता है? Vitamin C.
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। आरएनए में नहीं पाया जाता, ये मैंने पहले भी डिस्कस किया था। आरएनए में यूरेसिल होता है, एडिनिन होता है, ग्वानिन होता है, लेकिन थायमिन प्रेजेंट नहीं होता। Which is not present in RNA, answer is thymine, answer thymine है। इंसुलिन की कमी से होने वाला रोग, the disease caused by deficiency of insulin. तो इंसुलिन जो है उसकी डेफिशिएंसी से कौन सा डायबिटीज जो डिसीज है वो हो जाता है, और इसके लिए ह्यूमिलिन या इंसुलिन के इंजेक्शन इनटेक किए जाते हैं। Vitamin B one, what is the name of vitamin B one? तो बी वन के नेम की बात करें तो B one is a thiamine, B one is a thiamine. तो बी वन का नेम थायमिन होता है, बी टू का राइबोफ्लेविन होता है, एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का नाम है, और कोबालेमिन जो है विटामिन बी ट्वेल्व का नाम है। तो ये नाम याद रखना है आपको, इस कोबालेमिन पर भी क्वेश्चन आता है। ऊतकों का निर्माण किससे होता है? Tissues are formed by vitamin, protein, carbohydrate. तो आंसर, आंसर प्रोटीन है इसका। प्रोटीन जो है वो टिश्यू फॉर्म करते हैं, टिश्यू का फॉर्मेशन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, ये तो आंसर है, आप मिला लीजिए answer. Question next, fill in the blanks. Glucose is a six carbogenous dash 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 saccharide. Glucose छह कार्बन युक्त खालिस्तान सेकेराइड है। तो इसका उत्तर आपको पता होना चाहिए, मोनोसेकेराइड है। Glucose is an example of monosaccharide. Next question, haemoglobin iron का, ये भी मैं पढ़ा चुका हूं आपको, संकुल यौगिक है। कौन सा यौगिक है? संकुल, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है। कौन सा कंपाउंड है? कॉम्प्लेक्स। नेक्स्ट, न्यूक्लिक अम्लों का प्रमुख कार्य क्या है? The important work of nucleic acid is synthesis of protein. Most time पे क्वेश्चन हो सकता है, प्रोटीन का सिंथेसिस होता है न्यूक्लिक एसिड के थ्रू, तो प्रोटीन संश्लेषण इनका प्रमुख कार्य होता है। क्वेश्चन फोर है, रक्त का थक्का बनाने के लिए कौन उत्तरदायी है? अब यहाँ पर दो चीजें आती है, अगर प्रोटीन पूछे तो फाइब्रिनोजन होता है, और अगर विटामिन पूछे तो यहाँ पर मैं विटामिन की बात करता हूँ। विटामिन के जो होगा वो क्या होगा? रिस्पॉन्सिबल होता है ब्लड क्लॉटिंग के लिए, विटामिन के याद रखेंगे। विटामिन ए की कमी से क्या होता है? The disease cause due to deficiency of vitamin A is night blindness. Night blindness याद रखेंगे। रात्रि अंधापन, जिसको हम रतौंधी भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? रतौंधी। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है तेईस के लिए, ट्वेंटी थ्री एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकृतीकरण प्रोटीन की कौन सी संरचना को प्रभावित नहीं करता? The dash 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 structure of protein is not affected by denaturing of protein. तो इसका आंसर होगा प्राथमिक संरचना जो है वो प्रभावित नहीं होती। Primary structure of protein is does not affected by denaturing या denaturation. Starch, starch and cellulose both are example of polysaccharide. तो ये पॉलीसेकेराइड का एक एग्जाम्पल है, पॉलीसेकेराइड। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, मैच द कॉलम में आता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, एमिनो अम्ल और कार्बोक्सिलिक समूह। हमने बात की थी एमिनो अम्ल कार्बोक्सिलिक समूह, एमिनो एसिड में एमिनो ग्रुप होता है और सी एच टू के साथ एक C O H carboxylic acid group भी होता है। It is a one amino acid and another is also N H two C H two C O H. क्या होगा ये C O H N H two group से क्या करता है? बॉन्डिंग करता है। जो बॉन्ड फॉर्म होता है वो बॉन्ड होता है पेप्टाइड बॉन्ड। तो कौन सा बंध बनेगा? पेप्टाइड बंध। क्वेश्चन क्या लिखा है? एमिनो और कार्बोक्सिलिक की क्रिया से बनने वाला बंध कौन सा होगा? पेप्टाइड बंध होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये आंसर है, आप मिला लीजिए, कोई अगर कुछ प्रॉब्लम है तो मुझे बताइए। नेक्स्ट है answer in one word और सेंटेंस। एमिनो अम्ल को आपस में कौन सा बंध जोड़ता है? तो which bond link amino acid, अभी बताया मैंने पेप्टाइड बॉन्ड। पेप्टाइड बॉन्ड जो है वो एमिनो एसिड को आपस में जोड़ता है, पेप्टाइड। शायद मैंने पिछले स्लाइड में पेप्टाइड गलत लिख लिया था हिंदी में, तो देख लेना। पेप्टाइड बॉन्ड, पेप्टाइड बंध होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंह की लार में कौन सा एंजाइम होता है? तो मुंह की लार सलाइवा जो होता है उसमें कौन सा एंजाइम होता है? टाइलिन होता है, याद रखेंगे। टाइलिन जो एंजाइम होता है वो ग्लूकोज मतलब स्टार्च को ब्रेक करता है, जिससे कुछ टाइम के बाद रोटी अगर हम खाते हैं तो वो हल्की सी मीठी लगती है क्योंकि वो ग्लूकोज में चेंज हो जाता है स्टार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन सा प्रोटीन उत्तरदायी है? तो इसका प्रोटीन का आंसर अभी बताया था मैंने, फाइब्रिनोजन। फाइब्रिनोजन एक प्रोटीन है जो क्या करता है, ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। जल में विलय विटामिन, यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको डिस्कस करना चाहता हूँ। वाटर सॉल्यूबल विटामिन हमारे पास दो हैं, ऐसे दो नहीं एक ग्रुप है, तो एक तो है विटामिन बी ग्रुप, बी का पूरा ग्रुप, और इसके साथ है विटामिन सी। अगर फैट सॉल्यूबल आए तो फैट सॉल्यूबल में फैट के लिए बात करें, फैट सॉल्यूबल जल में घुलनशील विटामिन हमारे दो होंगे, विटामिन बी ग्रुप, बी समूह और विटामिन सी। और अगर बात करें कि फैट में सॉल्यूबल कौन है, तो फैट में सॉल्यूबल कौन होता है, vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। तो ये दोनों पर क्वेश्चन आ सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, इसको याद रखेंगे आप एग्जाम तक के लिए। Next question, monosaccharide carbohydrate, monosaccharide carbohydrate के एग्जाम्पल हमको बताना है। तो ग्लूकोज होता है और fructose, glucose and fructose both are example of monosaccharide. Next question, दूध में उपस्थित डाइसेकेराइड, अभी डिस्कस किया था हमने, दूध में कौन सा डाइसेकेराइड शुगर होता है, तो लैक्टोज होता है। कौन सा होता है, लैक्टोज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में आने वाला है, तो याद रखेंगे इसको। लैक्टोज शुगर होती है, आपने नाम सुना होगा लैक्टोमीटर, तो लैक्टोमीटर मतलब वो शुगर को ही, लैक्टोज शुगर को मेजर करता है, दूध के लिए यूज होता है लैक्टोमीटर। ये भी क्वेश्चन मैं डिस्कस कर चुका हूं कि केराटिन <coughs> बाल ऊन रेशम जो है, हेयर हमारे, या फिर सिल्क की बात करें, उसमें कौन सा ऊल में कौन सा प्रोटीन प्रेजेंट होता है, तो कौन सा प्रोटीन होता है, हमने बात की थी कैरोटीन होता है और फाइब्रिन करके एक प्रोटीन होता है। ये कैरोटीन एंड फाइब्रोइन करके एक प्रोटीन है, याद रखेंगे fibroin. Peptide bond, ptyalin, fibrinogen, vitamin B, C, glucose, lactose, keratin and fibrinogen, ये एक आंसर दिए हुए हैं। नेक्स्ट है match the column, important match the column है। इंपॉर्टेंट इस रिस्पेक्ट में कि इसमें से ये जो हम पढ़ रहे हैं इसमें से एक क्वेश्चन आपको एक या दो क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि ये जो चैप्टर ये कितने मार्क्स का है, फाइव मार्क्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चैप्टर है, तो इंपॉर्टेंट होगा इसके लिए। तो चलिए, पहला है दूध, मिल्क। मिल्क हमको मिलाना है, लैक्टोज शुगर होती है, तो मिल्क जो है उसका आंसर हम लिख सकते हैं फर्स्ट लैक्टोज। ग्लूकोज का formula C six H twelve O six, ये सेकंड का आंसर है। थर्ड है विटामिन सी। विटामिन सी अगर आपको कहीं दिख रहा है तो ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, एस्कॉर्बिक अम्ल है, इंग्लिश में अभी हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। डायस्टेज जो है वो स्टार्च को शर्करा में परिवर्तित करता है, एक एंजाइम है जो स्टार्च को शुगर में चेंज करेगा। तो डायस्टेज शायद फोर है, ये टू है, यहाँ पर फोर आएगा। फिफ्थ पर है विटामिन के। विटामिन के क्या काम करता है? तो रक्त का थक्का जमाना उसका काम है विटामिन के का। तो विटामिन के यहाँ पर फिफ्थ नंबर पर आ जाएगा। नेक्स्ट जो है ribose sugar, ribose sugar, ribose sugar जो है आरएनए में होती है और डीऑक्सीराइबोज डीएनए में होती है। स्टार्च जो है वो एक एग्जाम्पल है पॉलीसेकेराइड का। तो रिपीट करता हूं मैं, दूध में जो डाइसेकेराइड होता है वो लैक्टोज होता है, glucose C six H twelve O six होता है, विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड होता है, डायस्टेज एंजाइम है जो स्टार्च को शुगर में चेंज करता है, विटामिन के जो है ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, राइबोस शुगर डीएनए में डीऑक्सीराइबोस शुगर, आरएनए में राइबोस शुगर होती है और starch is an example of polysaccharide. चलिए वही है सेम डायस्टेज। डायस्टेज क्या करता है? Change of starch into into sugar, तो ये हो जाएगा फर्स्ट का। ग्लूकोज जो है, ग्लूकोज का फार्मूला है C six H twelve O six. Next है vitamin C, vitamin C is a ascorbic acid. Next है starch, starch is a polysaccharide. Vitamin K clotting of blood, hair fall, hair fall में ये यूज होता है बायोटिन। और लास्ट है हेट्रोपॉलीसेकेराइड का एग्जाम्पल है ग्लाइकोजन। तो ये हमारा मैच द कॉलम हो गया। Diastase, diastase is a enzyme which change <coughs> of starch into sugar. Glucose, glucose is a C six H twelve O six. Vitamin C ascorbic acid. Starch is a polysaccharide. Vitamin K help करता है वो ब्लड क्लॉटिंग में, clotting of blood. Hair fall में बायोटिन एक विटामिन बी सिक्स नाम से एंजाइम होता है जो हेल्प करता है हेयर फॉल में नहीं, हेयर फॉल रोकने में। और हेटेरोपॉलीसेकेराइड का एग्जाम्पल हम यूज कर सकते हैं ग्लाइकोजन। Thank you. ये हमारा केमिस्ट्री का एक अच्छा सेशन है और एक इजी सेशन है। इसके थ्रू आप फाइव मार्क्स इजीली गेन कर सकते हैं। तो आप इसको ध्यान से पढ़ें और सेशन कैसा लगा हमें बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें। Thank you.